अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी, हिंदुस्तान की आवाज, वो हम यहाँ उठा रहे हैं।
ये तस्वीरें युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष srinivas bv को delhi police द्वारा उनकी कार से बाहर निकालने की हैं, जिन्होंने दिल्ली में कांग्रेस के विरोध से भीषण दृश्यों में उनके बाल खींचे गए। नेशनल हेराल्ड केस के सिलसिले में आज दूसरी बार प्रवर्तन निदेशालय द्वारा soniya gandhi से पूछताछ किए जाने पर कांग्रेस नेता, कार्यकर्ता और समर्थक सड़कों पर उतर आए। जब वहां मौजूद मीडिया से बात करने की कोशिश कर रहे थे तो पुलिस को उनकी कार के अंदर धक्का मुक्की करते देखा गया। साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि राष्ट्रीय अध्यक्ष srinivas bv के बाल खींचे जा रहे हैं delhi police द्वारा। वीडियो में रैपिड एक्शन फोर्स के कुछ कर्मियों को कार का दरवाजा बंद करते हुए भी दिखाया गया है, क्योंकि श्रीनिवास बाहर निकलने का प्रयास करते दिख रहे हैं। जैसे ही नेता कार में बैठने की कोशिश की, तभी अधिकारियों में से एक ने नेता को कार से बाहर खींचते दिखाई दिया, वो भी बालों को खींचकर। Social मीडिया पर कई सारे वीडियो साझा किए जाने के तुरंत बाद delhi police ने कहा, हम कर्मचारियों की पहचान करने की कोशिश कर रहे हैं, पहचान के बाद कर्मचारियों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्यवाही शुरू की जाएगी। इससे पहले दिन में Rahul Gandhi अपनी मां soniya gandhi से ईडी की पूछताछ के विरोध में संसद के पास विजय चौक पर बैठ भी गए थे। बाद में उन्हें कई कांग्रेस सांसदों के साथ पुलिस ने हिरासत में लिया, जो केंद्र और द्वारा एजेंसियों के कथित दुरुपयोग की ओर राष्ट्रपति का ध्यान आकर्षित करने के लिए राष्ट्रपति भवन की ओर मार्च करने के लिए एकत्र हुए थे। बाद में Rahul Gandhi को एक पुलिस बस में बिठाया गया, अज्ञात स्थान पर ले जाया गया। Rahul Gandhi ने आरोप लगाया, भारत एक पुलिस राज्य है और मोदी एक राजा है। ऐसे में बड़ी खबर आपको मैं बता दूं कि आज ईडी की कार्यवाही पूरी हो गई है और इसके बाद अब कल वापस ईडी की कार्यवाही होगी और इसके लिए soniya gandhi को वापस ईडी के पास जाना होगा। पूरे देश में कांग्रेस द्वारा जगह-जगह पर विरोध प्रदर्शन धरने किए जा रहे हैं। तमाम खबरों पर नजर बनी रहेगी, आप बने रहिए InKhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।